हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करेंगे Repco Home Finance Ltd से रिलेटेड। ये शेयर करता क्या है, कंपनी है क्या करती है, इसके टेक्निकल क्या है, इसके फंडामेंटल क्या है, पूरी इसकी जन्म कुंडली हम देखते हुए नजर आएंगे और देखेंगे कि ये शेयर हमें आगे कितने रिटर्न दे सकता है, क्या अच्छा शेयर है या अच्छा शेयर नहीं है, वो सब चीज़ों से रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो और जितना हो सके सीखने की कोशिश करो। सीख सकते हो आप वीडियो के थ्रू, यहाँ पर वीडियोस दी गई है, बट वीडियो में बहुत सारी चीजें होती है जो हम यहाँ पर बात नहीं कर पाते। तो आप क्या कर सकते हो, double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, इन नंबरों को सेव कर लीजिए। ओके, और आप हमें कॉल, मैसेज, व्हाट्सअप कर सकते हो। हमारा ये पूरा कोर्स है, ठीक है, और इसमें बस थोड़ी सी झलक दे रखी है। इसके अलावा आप देखोगे basics to advance technical research, fundamental, asset allocation, कब लेना है कब बेचना है, risk management, risk reward ratio, सारी की सारी चीजें हम यहाँ पर बताते हुए नजर आते हैं। एज वेल एज यहाँ पर थ्री मंथ्स की ये कोर्स बीस हजार रुपये का है, पूरा कोर्स कराया जाएगा। अगर बाहर आप कर, करोगे तो लगभग डेढ़ से दो लाख रुपए का कोर्स होता है। थ्री मंथ्स की hand holding strategy use in stock market, online note, सब कुछ आपको यहाँ पर दिया जाएगा। और इस कोर्स को करने के बाद दुनिया की किसी मार्केट में काम करिएगा with one year of experience. याद रखिए, पैसे बनते हुए नजर आएंगे। इसके अलावा आपको पता है हमारा एक WhatsApp group है जहाँ पर स्टॉक्स दिए जाते हैं। बारह सौ रुपये पर मंथ आप हमें यहाँ पर पे करने होते हैं और इस ग्रुप में आपको ऐड कर दिया जाएगा। और यहाँ पर आप देखोगे स्टॉक्स इन फोकस, जितने भी स्टॉक्स दिए गए थे केवल एक स्टॉक्स, दो स्टॉक्स नहीं चले थे। इसके अलावा आप देखोगे तो fourteen percent, three percent, nine percent, four percent, five percent, twelve percent, six percent, इस तरीके से यहाँ पर शेयर भागते हुए नजर आए थे। तो आप, आप चाहो तो डेली बेसिस पे यहाँ पर स्टॉक्स दिए जाते हैं। एज वेल एज अगर किसी का पोर्टफोलियो बड़ा है और साथ में काम करना चाहता है तो इन नंबरों को सेव कर लीजिए, कांटेक्ट करिए, व्हाट्सअप कॉल, मैसेज जो भी आप करना चाहते हैं और हमसे बात करिए। पूरी एक दूसरा हमारा WhatsApp group है, ठीक है, जहां पर हम अपने क्लाइंट्स के लिए खुद काम करते हुए नजर आते हैं। तो आप क्या कर सकते हो, इन नंबरों को सेव कर सकते हो। आगे बढ़ते Repco Home Finance की हम बातें करते हैं। Repco Home Finance की अगर हम बात करें तो मार्केट कैप देखिए लगभग अठारह सौ पैंसठ करोड़ रुपए की कंपनी है, मतलब स्मॉल कैप है। और जब भी मैं स्मॉल कैप का जिक्र करूं तो हमेशा एक चीज को याद रखिएगा कि शेयर जब भागेगा तो एक बेहतरीन रिटर्न देता हुआ नजर आएगा, बट शेयर जब गिरेगा तो अच्छा खासा यहाँ पर गिरता हुआ भी नजर आएगा। तो ये इसका जो स्मॉल कैप की जो खासियत है वो ये खासियत है और इस चीज को हमको हमेशा ध्यान में रखना है। इसके अलावा पीई की बात करें, छह के पीई पे, इंडस्ट्री का पीई बाईस का है। बुक वैल्यू की बात करें चार सौ दो रुपए का है, शेयर प्राइस टू नाइनटी एट पे चल रहा है और यहाँ से यहाँ तक भी जाता है तो आपके पैसे कितने हो गए, लगभग लगभग आपके फोर्टी परसेंट के तो रिटर्न यहाँ पर हो गए। आरओसी आरओई की बात करें तो कुछ खास नहीं है। डेट की बात करें तीन सौ चौरानवे परसेंट का डेट है, बट डेट हमें देखना नहीं है। क्यों? क्योंकि ये होम फाइनेंस कंपनी है, मतलब ये यहाँ पर लोन से रिलेटेड कंपनी काम करती है नजर आती है।
प्लेजिंग कोई भी प्लेजिंग नहीं है। 339 का इसने फिलहाल में हाई बनाया था, 52 वीक high. Maximum chart pattern मैं आपको दिखा सकता हूँ। कंपनी करती क्या है तो यहाँ पर देखिए, कंपनी अप्रैल 2022 में स्टैब्लिश हुई थी, सॉरी अप्रैल 2000 में स्टैब्लिश हुई थी। इसके अलावा यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर रजिस्टर्ड हाउसिंग फाइनेंस कंपनी है and it is subsidiary of the repatriate corporate finance. तो यहाँ पर एक ये जो पर्टिकुलर कंपनी है उसकी एक सब्सिडरी है एंड डेवलपमेंट बैंक। इसके अलावा आप देखोगे तो कंपनी क्या प्रोवाइड करती है, इनका जो बिजनेस है सबसे पहले तो इंडिविजुअल होम लोन्स ये प्रोवाइड करती हुई नजर आती है। इसके अलावा यहाँ पर आप देखोगे तो लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी ये कंपनी देती हुई नजर आती है। तो ये अच्छा खासा इनका काम है और लोन का काम हमेशा अच्छा माना जाता है मार्केट में, इस चीज को आपको पता ही है। टारगेट मार्केट की बात करें तो ये जो आ, जिन ऑडियंस को ये यहाँ पर टारगेट करते हैं वो टीयर टू और टीयर थ्री सिटीज की है, ओके, जहाँ से उनका 49% का पोर्टफोलियो है, एज वेल एज दूसरी जगह से भी इनको अच्छा खासा यहाँ पर आ, यहाँ पर बिजनेस आता हुआ दिखाई देता है। फुटप्रिंट की बात करें तो लगभग 155 की ब्रांचेज है, 22 satellite centres and 2 asset recovery branches है। और यहाँ पर आप देखोगे तो 12 स्टेट्स में, 12 राज्यों में ये कंपनी है, एज वेल एज एक यूनियन टेरिटरी में भी ये कंपनी काम करती हुई नजर आती है। तो ओवरऑल हम बात करें तो पैन इंडिया नहीं है, बट हम बात करें आधे भारत में लगभग लगभग ये फैला हुआ है। आप चाहो तो इनकी एक बार वेबसाइट पे विजिट कर लीजिएगा, आपको पूरा का पूरा आइडिया लगता हुआ नजर आएगा। बट ओवरऑल मोटा मोटी अगर हम देखें तो कंपनी का काम क्या है, लोन देने का काम है। इस चीज को हमें क्या करना है, ध्यान में रखना है। इसके अलावा देखिए ये क्या है, फाइनेंस से रिलेटेड है। और फाइनेंस में आप देखोगे होम लोन से रिलेटेड तो अभी काफी कंपनीज के नंबर आए हैं और सारी मोस्टली कंपनीज के नंबर क्या आते हुए दिखाई दे रहे हैं, बढ़िया आते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो जब बढ़िया नंबर आ रहे हैं तो रेपको होम एक स्मॉल कैप कंपनी है जो यहाँ से आपके पैसे को शायद डबल भी कर सकती है और तीन गुना भी कर सकती है, इसलिए मैं आपके सामने ये शेयर को लेके आया हूँ। बट बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, इस चीज को हमेशा याद रखिएगा। क्वार्टरली रिजल्ट देख लेते हैं। ये लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट है, 340 करोड़ रुपए की सेल्स थी, ठीक है, रिवेन्यू था जो कि हाईएस्ट एवर ही मैं कहूंगा, या कह लीजिए लगभग फ्लैट ही रहा है। बट यहाँ पर आप देखोगे फाइनेंशियल मार्जिन तो 33% के फाइनेंशियल मार्जिन हाईएस्ट एवर लगातार दो क्वार्टर से आते हुए दिखाई दे रहे हैं। कंपनी का 113 करोड़ रुपए का यहाँ पर फाइनेंशियल प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट देखिए 82 करोड़ रुपए का, मतलब क्या है कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा ईयरली क्वार्टरली बेस पे कंपनी काम कर रही है। कंपनी का ईपीएस अच्छा खासा चल रहा है और यहाँ पर ग्रॉस एनपीएस देखोगे तो वो भी यहाँ पर क्वार्टरली ईयरली बेसिस पे as well as net NPS देखोगे वो भी घटते हुए नजर आ रहे हैं। तो कंपनी क्या नजर आती है, कंपनी यहाँ पर अच्छा काम करती हुई नजर आ रही है। इसके अलावा हम बात करते हैं ईयरली बेसिस पे, तो ईयरली बेसिस पे यहाँ पर देखिए 300 करोड़ रुपए की सेल्स 1300 करोड़ की सेल्स में बदल गई है। नेट प्रॉफिट देखिए इक्कीस इकसठ करोड़ से लगभग दो सौ छियानवे करोड़, तो कंपनी लगातार ऐसा कोई ईयर नहीं गया जहां पर घाटा दिखाया हो, अच्छा ही काम करती हुई नजर आई है।
अब बात करते हैं यहाँ पर कंपनी के रिजर्व्स की, तो रिजर्व्स देखिए यहाँ पर दो सौ सत्तावन करोड़ से पच्चीस सौ करोड़ के आसपास के रिजर्व्स। बोरोइंग की बात करें कंपनी की, यहाँ पर बोरोइंग कैपेसिटी बढ़ रही है जो कि एक अच्छी बात है। यहाँ पर हम बात करें बत्तीस करोड़ का इन्वेस्टमेंट है। कैश की बात करें तो लगभग चार सौ चौवन करोड़ का कैश है। पॉजिटिव कैश फ्लोज नजर आते हैं। इसके अलावा आप देखोगे यहाँ पर प्रमोटर्स, तो प्रमोटर्स thirty seven point one three percent के शेयर एज इट इज बनी हुई है ये पर्टिकुलर कंपनीज। एफ I की बात करें तो एफ I भी है थर्टीन परसेंट की, डी I की बात करें तो डी I तो अपनी हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ा रही है। और पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास ट्वेंटी नाइन परसेंट के शेयर है, ट्वेंटी नाइन में भी यहाँ, यहाँ पर क्या नजर आता है, ओवरऑल चीजें हम देखें तो अच्छी खासी यहाँ पर नजर आती हुई दिखाई देती है। अब बात करते हैं यहाँ पर इसके चार्ट से रिलेटेड कि कंपनी का चार्ट क्या कहता हुआ नजर आ रहा है। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, इन नंबरों को सेव कर लीजिए ताकि आप यहाँ पर हमसे कांटेक्ट कर सके, WhatsApp group का हिस्सा बन सके, यहाँ पर हमारे कोर्स का हिस्सा बन सके। अब बात करते हैं यहाँ पर Repco Home Finance से रिलेटेड। तो यहाँ पर चार्ट अगर हम देखें तो एक अच्छी खासी यहाँ पर शेयर आप देखोगे तो 172 से लेके यहाँ तक भागता हुआ नजर आया। तो ओवरऑल हम बात करें तो शेयर लगभग लगभग 95 टू 100% तक के रिटर्न ऑलरेडी यहाँ पर मार्च से लेके अभी तक लगभग तीन महीने के अंदर दे चुका है। तो तीन महीने में आपके पैसे डबल हो चुके हैं, तो उसके बाद एक थोड़ी सी करेक्शन आना लाजमी है। तो ये क्या है, थोड़ी सी करेक्शन और यहाँ पर शायद कुछ टाइम के लिए कंसोलिडेशन हो सकता है। और अभी क्या आने वाले रिजल्ट आने वाले और अगर रिजल्ट आते हैं और अच्छे रिजल्ट आ जाते हैं तो ये शेयर दोबारा बाउंस बैक करेगा और बाउंस बैक करके यहाँ पर जैसे ही ये ले, ये 309 का लेवल निकालेगा, सक्सेसफुली निकालेगा, तो यहाँ पर क्या होगा, एक तेजी होती हुई नजर आएगी। जो इस शेयर को सबसे पहले यहाँ पर इसके जो प्रीवियस आई है तीन सौ चालीस रुपए के आसपास का वो, और इसके बाद हम बात करें तो शेयर फिर यहाँ पर तीन सौ इकसठ और यहाँ पर चार सौ तीस रुपए तक जाता हुआ दिखाई देगा। बुक वैल्यू भी बात करें तो चार सौ दो रुपए की थी, तो यहाँ पर तक के टारगेट मुझे यहाँ पर फिलहाल दिखाई देते हैं। और उसके बाद अगर और भागा तो यहाँ पर चार फोर ट्वेंटी नाइन तक ये शेयर भागेगा। बट आप देखोगे तो कभी यहाँ पर स्टेजेस की जो मैं बात करता हूँ, देखिए स्टेज टू थी, स्टेज थ्री थी, स्टेज फोर यहाँ पर चली, इसके बाद स्टेज वन का कंसोलिडेशन पूरा कंप्लीट होता हुआ नजर आ रहा है। और शेयर मुझे कहाँ नजर आता है, नौ सौ रुपये, तो यहाँ पर तीन सौ रुपये पे चल रहा है। और यहाँ से अगर शेयर भागता हुआ नजर आता है तो आपको कितने परसेंट तक के रिटर्न बनते हैं, तो दो सौ दस परसेंट तक के रिटर्न यहाँ पर दिखाई देते हैं। तो शायद अगर एक आध क्वार्टर में कंपनी अच्छा रिजल्ट पेश करेगी, मुझे यहाँ पर नजर आता है, तो ये शेयर लगभग लगभग इतना नहीं, दो सौ दस नहीं बट फिफ्टी परसेंट तक के टारगेट हमें यहाँ पर एक से दो क्वार्टर के अंदर अंदर देती हुई नजर आ सकती है। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, किसी के कहने पर कोई शेयर लेना नहीं है, ठीक है। सिंपल एजुकेशन पर्पज से वीडियो थी तो सीखना है और आप हमें यहाँ पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। So thank you so much, God bless.